Hello guys, welcome back to the video. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं security interface की। तो वेब security लैंडस्केप का जो कॉन्सेप्ट है हमारी यूनिट थर्ड के अंदर हम डिस्कस कर रहे थे और उसी के अंदर हमारा टॉपिक आता है security interface की हम कैसे हमारी वेबसाइट्स के अंदर या फिर इंटरनेट पे या फिर ब्राउज़र पे जब भी हम कुछ चीज़ सर्च करते हैं या कोई भी वेबसाइट को विजिट करते हैं तो कैसे हम पता कर सकते हैं कि वो वेबसाइट सिक्योर है या नहीं और कैसे हम अपने डेटा को जो है इंटरनेट पर सिक्योर रख सकते हैं। तो इसके लिए हमारा सबसे पहला जो हमारी टर्म आती है वो आती है यहाँ पे सेफ टाइप पासवर्ड। अब कोई भी वेबसाइट जब हम विजिट करते हैं तो हम मैक्सिमम टाइप्स वहाँ पे हमारे लॉगिन क्रेडेंशियल्स का यूज करते हैं, ईमेल और पासवर्ड का। बट हमें क्या करना होता है, हमारे पासवर्ड्स को सेफली यूज करना होता है और उसके लिए हमें कुछ अच्छी प्रैक्टिसेस है उनका हमें यूज करना होता है जब भी हम किसी पासवर्ड को यूज कर रहे हैं वेबसाइट पे या फिर क्रिएट कर रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ एट टिप्स मैंने यहाँ पे आपके लिए डिजाइन की है कि सबसे पहली टिप है don't pick a weak password. Weak password को हमें पिक नहीं करना है। वीक पासवर्ड का मीनिंग है यहाँ पे नॉर्मल कभी भी नंबर्स या फिर आपका नेम, आपकी date of birth, small case में लेटर्स या फिर नॉर्मल अपर केस में लेटर्स आपको यूज नहीं करने हैं। इंस्टेड आपको क्या करना है, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड का यूज करना है। स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्या होगा, आपके upper case, lower case, numbers और सिंबल्स, इन सभी का जो है कॉम्बिनेशन होता है। तो आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड का यूज करना है। दूसरा आता है मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन। जहां पे भी पॉसिबल हो आपको मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन यूज करना है कि आपके पासवर्ड के साथ साथ या तो आपके पास एक पॉपअप मैसेज आए आपके दूसरे डिवाइस पे जहां पे आप वेरीफाई कर सके कि ये लॉगिन मैंने किया है या किसी और ने नहीं किया है, या फिर आप ओटीपी का यूज कर सकते हैं। तो ये जो है मल्टी कुछ फैक्टर्स हैं जिनका जो है ऑथेंटिकेशन के लिए हम यूज कर सकते हैं। तीसरा आता है इसके अंदर हमारा बायोमेट्रिक्स इज एन ऑप्शन। तो अगर जहां पे भी बायोमेट्रिक security का ऑप्शन है तो आपको उसे तुरंत चूज कर लेना है, बिकॉज बायोमेट्रिक्स जो है ह्यूमंस के वो एक ऐसी चीज है जो कि सभी के यूनिक होते हैं। तो आपका जो डेटा है या जो आपका पासवर्ड है वो बायोमेट्रिक फॉर्म में रहेगा तो ज़्यादा सिक्योर रहेगा, बिकॉज उसको कोई आपसे स्टील नहीं कर सकता। चौथा मैंने यहाँ पे आपके लिए डिजाइन किया different accounts need different password. तो हम क्या करते हैं आज के टाइम पे बहुत सारे सोशल मीडिया ऐप्स को या फिर मल्टीपल वेबसाइट्स को विजिट करते रहते हैं, तो वहाँ पे जो है जितने भी हम अकाउंट्स क्रिएट करते हैं उनके लिए जो हमें डिफरेंट पासवर्ड यूज करने हैं। अगर by chance if any how कोई भी अटैकर या फिर कोई भी हैकर आपके किसी एक अकाउंट का पासवर्ड स्टील कर लेता है तो बाकी अकाउंट्स पे जो है आपका डेटा स्टील ना कर पाए। तो इसलिए हमें डिफरेंट अकाउंट्स के लिए डिफरेंट पासवर्ड यूज करने हैं। और जब भी हम मल्टीपल पासवर्ड्स यूज़ करेंगे तो हमें एक पासवर्ड मैनेजर का यूज़ करना चाहिए जो हमारे पासवर्ड्स को मैनेज कर सके और हमारी security को मेंटेन कर सके। सिक्स्थ आता है डोंट शेयर योर पासवर्ड. आपको अपना पासवर्ड किसी के साथ भी शेयर नहीं करना है, चाहे वो आपके कितने भी क्लोज फ्रेंड्स हो या फिर फैमिली मेंबर्स हो। और सेवन्थ है don't fall for phishing. Phishing जो है हमारी क्या है, एक हैकिंग टेक्निक है जो आपके थ्रू जो है आपके system के अंदर एंटर होती है। अब आपके थ्रू का मीनिंग क्या है, जब कोई भी यूज़र के पास कोई स्पैम मेल आता है या कोई भी अननोन मेल आता है, उसके अंदर कुछ ऐसे लिंक्स होते हैं जो कि अट्रैक्टिव होते हैं और अगर आप उन लिंक्स को क्लिक कर देते हैं तो आपके फ़ोन का जितना भी डेटा है, आपके डिवाइस का जितना भी डेटा है, वो लीक होना स्टार्ट हो जाता है और अटैकर के पास चला जाता है। तो ऐसे अननोन मेल से, फिशिंग अटैक से हमें जो है बचना है। और एट्थ आता है ऑलवेज अपडेट सॉफ्टवेयर। जिस भी सॉफ्टवेयर का आप यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो किसी ब्राउजर की बात हो, किसी सोशल मीडिया ऐप की बात हो, उन सभी को जो है हमें ऑलवेज अपडेटेड रखना है, because जो भी हमारी सॉफ्टवेयर कंपनीज होती है वो जब भी एक नया वर्जन निकालती है, अपडेट निकालती है किसी भी सॉफ्टवेयर का, तो वहाँ पे जो है अपनी security को वो और एनहांस करती है। यहाँ पे कुछ सर्टिफिकेट अथॉरिटीज होती है जो कि आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करती है वेबसाइट्स के लिए, जिससे जो है आपको या फिर यूजर को पता चलता है कि उनकी वेबसाइट सिक्योर है या नहीं। तो यहाँ पे उन सर्टिफिकेट अथॉरिटीज का रोल क्या है, तो ये जो भी ट्रस्टेड सर्टिफिकेट अथॉरिटी होती है ये जो है कुछ गाइडलाइंस हमें प्रोवाइड करती है या फिर कुछ गाइडलाइंस सेट करके जो है क्रिएटर को प्रोवाइड करती हैं, जो कि क्या करते हैं, गवर्न करती है हम लोगों को और ऑथेंटिकेशन प्रैक्टिसेस प्रोवाइड करती है, जिसकी हेल्प से जो है हमारी वेबसाइट सिक्योर रहती है। ये बेसिकली कुछ सेट ऑफ रूल्स या फिर कुछ इंस्ट्रक्शंस होते हैं जो कि सर्टिफिकेट अथॉरिटी प्रोवाइड करती है, और अगर आपकी वेबसाइट उन रूल्स को, उन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करती है तो सर्टिफिकेट अथॉरिटीज जो है आपको एक डिजिटल सर्टिफिकेट प्रोवाइड करती है, जिससे जो है यूजर्स को वेरिफिकेशन मिलती है कि आपकी वेबसाइट जो है सिक्योर है और इसके अंदर जो है आपका डेटा कोई भी ब्रीच नहीं हो सकता। अब मैं बार बार डेटा ब्रीच, वेबसाइट security, इन सभी की बात कर रहा हूं, तो यहाँ पे कुछ तीन ऐसी टर्म्स हैं जिसके अंदर जो है हमें पता चलता है कि कैसे हमारी वेबसाइट सिक्योर होती है या नहीं होती है। तो इसके अंदर सबसे पहला आता है हमारा S S L, secure socket layer. अब secure socket layer को अगर मैं एक शॉर्ट टर्म में डिफाइन करूं या फिर ब्रीफ ओवरव्यू आपको प्रोवाइड करूं तो ये बेसिकली एक स्टैंडर्ड टेक्नोलॉजी है जो कि आपके इंटरनेट कनेक्शन को सिक्योर बनाती है और कोई भी सेंसिटिव डेटा, सेंसिटिव डेटा का मीनिंग है जो कि सेंड हो रहा है बिटवीन टू system, जो कि दो सिस्टम्स के बीच में डेटा जब भी शेयर होता है तो उसे हम सेंसिटिव डेटा बोलते हैं। जैसे कि हो गया हमारे लॉगिन क्रेडेंशियल्स या फिर हमारी पर्सनल डिटेल्स, तो उन सभी को जो है ssl जो है सिक्योर रखता है ओवर द इंटरनेट. और दो सिस्टम्स की बात मैं कर रहा हूँ, दो सिस्टम्स का मतलब है बेसिकली सर्वर टू क्लाइंट और क्लाइंट टू सर्वर। ये मैं दो चीजें आपको बार-बार बता चुका हूँ मेरे प्रीवियस वीडियोस के अंदर भी, कैसे आपका डेटा जो है दो प्लेटफॉर्म्स में शेयर होता है, सर्वर टू क्लाइंट और समटाइम्स सर्वर टू सर्वर। इसके कुछ एग्जाम्पल है, जैसे कि शॉपिंग वेबसाइट्स पे जो है हम अपनी मैक्सिमम पर्सनल डिटेल शेयर कर देते हैं, like email, name, address, mobile number and many more. तो हमें जो है ये वेरीफाई करना चाहिए कि क्या वो वेबसाइट सिक्योर है। अगर वो वेबसाइट सिक्योर है तो ही जो है हमें उस वेबसाइट पे अपना सारा डेटा प्रोवाइड करना चाहिए और ssl जो है उसकी security को मेंटेन करता है।
इसी का एक एडवांस वर्जन है transport layer security. अब ये जो transport layer security है ये ssl का एडवांस वर्जन क्यों है? ये जो है हमारा transport layer security, ये जो है हमारा अपडेटेड और मोर सिक्योर वर्जन है ssl का। क्यों? बिकॉज जो हमारा tls होता है transport layer security, ये जो है हमारा डीएसए इंक्रिप्शन, जिसे मैं बोलता हूँ क्रिप्टोग्राफी, उसके मेथड को जो है फॉलो करता है। आपके डेटा को बार बार इंक्रिप्ट और डिक्रिप्ट होना पड़ता है, जिसकी हेल्प से जो है कोई भी अटैकर या हैकर आपके system को इजीली अटैक नहीं कर सकता। यूजर को कैसे पता चलेगा कि जो भी वो वेबसाइट विजिट कर रहा है क्या वो सिक्योर है या नहीं? इसके लिए टर्म आती है हमारी https। अब किसी भी डोमेन नेम की हम बात करें, किसी भी वेबसाइट नेम की हम बात करें, तो उसके सबसे टॉप लेफ्ट में जो है एक टर्म होती है, या तो वो होगी HTTP या वो होगी https। अब https hyper text transfer protocol secure, ये जो है एक्सटेंशन है हमारा HTTP का, जिसको मैंने अभी आपको डिस्क्राइब किया। तो जहां पे भी https use होगा किसी भी वेबसाइट के साथ, उसका मतलब है कि वो वेबसाइट जो है बहुत ही ज़्यादा सिक्योर है और उसका जो है आप इजीली यूज़ कर सकते हैं। बट जहाँ पे HTTP protocol use होगा, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, वहाँ पे जो है कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके ऊपर अटैक हो, बट इसके चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि आपके डेटा ब्रीच होने के जो चांसेस है या आपकी इंफॉर्मेशन लीक होने के जो चांसेस है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब https जो है यूज़ किया जाता है सिक्योर कम्युनिकेशन के लिए कि आपका कम्युनिकेशन या फिर आपका डेटा जो है सिक्योर रहे ओवर द computer network, और इसे जो है वाइडली यूज़ करते हैं हम इंटरनेट पे, बिकॉज बहुत सारी वेबसाइट्स है जो कि https का यूज़ करती है। अब https जो है बेसिकली एक कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है जो कि क्या करता है, इनक्रिप्ट करता है हमारे tls मेथड को। और प्रीवियसली जो है मैक्सिमम टाइम जो है ssl को secure socket layer को यूज़ करते थे, बट करंटली हमारे जो भी टेक्नोलॉजी है वो एडवांस होती जा रही है, तो आजकल जो है हम tls मेथड का यूज़ करते हैं, that is transport layer security. Thank you.